मेरे अंदर एक खुला आस्मान है जिसमें मौसम बदल रहा है कभी धूप है तो कभी बारिश है पर इन सब के नीचे कहीं चार दिवारों के नीचे मैं हूँ कदम और पल जैसे बढ़ते हैं बढ़ते हैं तजुर्बे और जक्व बढ़ती है कामियाबी और खुशिया बढ़ते हैं लोग और अकेला पल बढ़ते हैं ख्वाव बढ़ती हैं यादे और इन सब में कहीं खोया मैं हूँ मैं यहीं हूँ इसी जगा हूँ पर ना जाने मैं खुद को कहां कहां देख लेता हूँ कभी किसी को मेरी खबर नहीं तो कभी खबरों में मैं हूँ कभी खुद में ही मैं नहीं पर उन सब की मुस्कराहटों में मैं हूँ कभी सच्चाई में मैं नहीं बस कहानी हो में मैं हूँ और कभी तो मेरे अलफाजों में भी मैं नहीं पर उनके नजरिये में मैं हूँ मैं हूँ तो क्या हूँ ये पूछू ना किसी से क्योंकि दूसरों के नजरिये में मैं तो कहीं नहीं हूँ और पता मेरा शायद मुझे ही पता लगाना होगा ताकि कहे सको दुनिया से कि दुनिया तु मुझे ये समझती है और ये मैं हूँ दुनिया की बातों में मेरी हकीकत हो ना हो जिसकी बात हो रही है वो तो मैं ही हूँ दस वजाएं ढून सकते हो उटसे नफरत करने की उनमें भी मैं ही हूँ, खोया सा पर जगा सा मैं हूँ, ढून लूँगा खुद को क्योंकि ढूनने वाला मैं हूँ, दुनिया का पता नहीं पर मुझ से जिनें उमीद और खुशी मिलती हैं, उनके लिए मैं हूँ, उमीदों के समझे जाने तक इनसान के समझे जाने तक जो वक्त बीतेगा, वो इंतजार मेरे लिए बहुत लंबा है मेरे दोस्त, तब तक शायर मैं अपने आप से मिल ही लूँगा, अपने जखमों को मैं खुद सहला ही लूँगा, अपना हाथ में खुद थामूँगा, खुद को भरोसा मैं खुद दिलाऊंगा, और जिन्दगी में आगे मैं बढ़ता रहूँगा, लिखता मैं हूँ, बया करता मैं हूँ, पर इस सब का सामना करने वाला, मैं अकेला नहीं। अपना हाथ में खुद दिलाऊंगा,